Hello everyone, welcome to my channel, welcome to this new video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरे पास है आर्टिस्ट का Water colour, जैसे कि देख ही सकते हो। और इस वीडियो में मैं इसका पूरा unboxing करने वाला हूँ और साथ में इसका थोड़ा छोटा सा एक review भी दूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखते रहो।
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
तो दोस्तों मेरे पास अभी है आर्टिस्ट का Water colour का बॉक्स, और जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो लिखा है Artist Water Colour 12 कलर्स यहाँ पे हम लोगों को मिल जाएगा बॉक्स के अंदर। और ऊपर में देख सकते हो कैमल का ब्रांड, जो कि इंडिया का ब्रांड है कैमल, तो काफ़ी अच्छा कलर है। तो सबसे पहले मैं दोस्तों तुम लोगों को बता देता हूँ, अगर तुम लोग बिगिनर हो, एज ए आर्टिस्ट हो, तो तुम लोग इस कलर को यूज़ कर सकते हो। और काफ़ी अच्छा, मतलब काफ़ी कम प्राइस है। अगर कम प्राइस वाला और अच्छा कलर चाहिए Water colour, तो इसको यूज़ कर सकते हो। और साइड में दोस्तों कुछ डिटेल्स लिखा हुआ है और प्राइस वगैरह लिखा हुआ है, जो कि तुम लोग देख सकते हो। और फ़िलहाल पीछे में नीचे में थोड़ा कुछ डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे कि कुछ इन्फॉर्मेशन है कंपनी के बारे में, कंपनी के नाम बारे में, हाँ। और दोस्तों नीचे में, हाँ, नीचे में प्राइस के बारे में लिखा है, जो कि है वन एट्टी फाइव रुपीज़। और नीचे में है एक्सपायरी डेट, पैकेजिंग डेट। तो जब भी तुम लोग कलर ख़रीदो तो तुम लोग पैकेजिंग डेट एक बार देख लेना अच्छे से, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम लोगों को पुराना कलर दिया जाता है दुकान से और बाद में उसमें से कोई भी कलर ख़राब भी निकल जाता है। तो हमेशा पैकेजिंग डेट देख के ही ख़रीदना। तो फटाफट से मैं इसको खोल लेता हूँ पहले, उसके बाद दोस्तों मैं तुम लोगों को आगे बताऊँगा। तो वीडियो को अगर अभी तक तुम लोगों ने लाइक नहीं किए हो तो जल्दी से एक लाइक कर देना। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने खोल दिया है ऊपर वाला प्लास्टिक को, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा था पैकेजिंग में। तो इसको साइड में रख देते हैं कवर को। और अंदर में दोस्तों देख सकते हो बारह कलर्स अवेलेबल है। और सब मतलब इसको पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा लगता है पकड़ने में, सब ट्यूब कलर्स है। तो डिज़ाइन में काफ़ी कुछ मतलब चेंजेस किया गया है। मैं लास्ट ख़रीदा था 2013 में, उसका भी बॉक्स अभी फ़िलहाल मेरे पास है, जो मैं तुम लोगों को आगे दिखाऊंगा। फ़िलहाल यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारे कलर्स है, वाइट, ब्लैक, ब्राउन, तीन तरह का येलो कलर्स है, lemon yellow, ochre yellow, gamboge yellow, dark green, light green, red, orange और blue, light blue, dark blue. तो पुराना बॉक्स मैं तुम लोगों को दिखा जाता हूँ, जो कि मैंने ख़रीदा था 2013 में। तो कुछ ये इस टाइप का था उस टाइम था Artist Water Colour.
और इसका प्राइस था वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अभी तो फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा हो चुका है इसका प्राइस। और कुछ इस टाइप का ट्यूब मिलता था उस टाइप उस टाइम मतलब, और काफ़ी मतलब चेंजेस किया गया है ट्यूब्स में भी। तो बॉक्स भी चेंजेस, बॉक्स में भी थोड़ा सा चेंजेस किया गया है और ट्यूब्स का भी लुक्स थोड़ा यहाँ पे चेंज किया गया है। तो इस टाइप का बॉक्स मेरे पास दो है, अभी भी ये उतना ज़्यादा ख़त्म नहीं हुआ है, तो उसको साइड में रखते अभी फ़िलहाल तुम लोग देख सकते हो। मतलब ये कलर काफ़ी अच्छा है और अगर तुम लोग एक बार इसको ख़रीद लेते हो तो तुम्हारा तीन चार साल तो आराम से निकल जाएगा ये कलर्स। फ़िलहाल ये कलर उन लोगों के लिए ज़्यादा बेस्ट होगा जिनको मतलब कम प्राइस में अच्छा खासा Water colour चाहिए। As an artist, as a beginner आप इसको यूज़ कर सकते हो। मैंने स्कूल लाइफ में जब first time water colour start किया था तो इसी इसी से ही किया था और अब भी मैं इसी Artist Water Colour का ही यूज़ करता हूँ। और इस कलर का जो क्वालिटी है मैं तुम लोगों को थोड़ा दिखा देता हूँ, पता नहीं तुम लोगों को दिख रहा है या नहीं। तो कुछ इस टाइप का क्वालिटी है निकलता है, तो इस इस टाइप का है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा क्वालिटी है इस कलर का। तो ओवरऑल मुझे देखा जाए तो काफ़ी अच्छा खासा कलर है और आप इसको काफ़ी आसानी से इसको मतलब यूज़ कर सकते हो। फ़िलहाल इसको मैंने यूज़ करके नहीं दिखाया क्योंकि तुम लोगों को पता ही होगा इस कलर के बारे में, तो इसलिए मैं जस्ट मैं इसका unboxing करके तुम लोगों को दिखाना चाहता था और थोड़ा बहुत मैंने तुम लोगों को दिखा दिया। और जो भी बिगिनर्स हैं उन लोगों के लिए मैंने ये वाला वीडियो बनाया ताकि उन लोगों को आर्टिस्ट कलर के बारे में थोड़ा सा नॉलेज मिले। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना और आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं और मैं मिलूंगा तुम लोगों के साथ एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ। Good bye.